Welcome to HTML। आज हम HTML में सैंपल टैग का यूज़ करना सीखेंगे। सपोज आपके पास कोई कंप्यूटर प्रोग्राम है जिसे आप अपने वेब पेज पर एज ए सैंपल प्रिंट करवाना चाहते हैं, तो आप उसके तो यहाँ पर आप उसकी हेल्प लेंगे सैंपल टैग की, जिसकी हेल्प से आप उसे एज ए सैंपल प्रिंट करवा सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर एक कोड टाइप करते हैं। पहले हम यहाँ पर लिखते हैं try this code, try this bit of code. यहाँ पर हम एक कोड को यूज करेंगे। यहाँ पर हम बी आर टैग यूज करते हैं लाइन ब्रेक के लिए। हम यहाँ पर दो बी आर टैग को यूज करते हैं ताकि आपको जो डिफरेंस है वो क्लियरली शो हो जाए। अब हम यहाँ पर एक कोड को एंटर करेंगे। आप यहाँ पर कोड लिखेंगे फंक्शन अलर्ट बॉक्स। यहाँ पर हम बी आर टैग लगाएंगे लाइन ब्रेक के लिए। Then again bracket start alert hello और बी आर टैग को यूज करेंगे लाइन ब्रेक के लिए। अब हम कंट्रोल एस से इसे सेव करते हैं। देन हम इसका प्रीव्यू चेक करेंगे, एफ फाइव करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके पास जो यहाँ पर सिंपल टेक्स्ट ही आपको प्लेन टेक्स्ट शो हो रहा है, means try this bit of code, और यहाँ पर आपके पास कोड शो हो रहा है। अगर आप इस कोड को यहाँ पर एज ए सैंपल प्रिंट करवाना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, पहले हम HTML विंडो में ऐड करते हैं। तो आप जिस कोड को यहाँ पर एज ए सैंपल प्रिंट करवाना चाहते हैं वहां पर आप टैग लगाएंगे S A M P sample tag के लिए। सैंपल टैग के लिए हम S A M P keyword use करते हैं और जहां तक आपको ये टैग यूज करना है वहां तक स्पेस देकर आप यहाँ पर टाइप करेंगे। यहाँ पर आप इस टैग को क्लोज कर देंगे। यहाँ पर हमने सैंपल टैग लगा दिया। अब हम कंट्रोल एस करेंगे, एफ फाइव से इसका प्रीव्यू देखेंगे तो आप देखेंगे कि जिस कोड के ऊपर आपने सैंपल टैग लगाया है, जिस कोड को आपने सैंपल, सैंपल टैग के अंदर लिखा है, वो कोड आपके पास एज ए सैंपल शो हो रहा है। यहाँ पर इसका फॉन्ट जो है वो थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो इस तरह से आप विद सैंपल किसी भी कोड को एज ए सैंपल प्रिंट करवा सकते हैं। यहाँ पर आपको डिफरेंस शो हो रहा है। तो इस तरह से हम HTML में सैंपल टैग को यूज कर सकते हैं। Thank you.